अनेक अनेक शुब कामनाई आदेश एक आत्मे विश्वात से भरा हुआ है सपनों को संकल्प के साथ परीशम की पराकास साकर करके देश नई उचाईयों को पार कर रहा है आज का सुर्योद ए एक नई चेतना नया उमांग नया उत्सा नई उर्जा उसको लेकर के आया है मेरे प्यारे देश वाचियों हमारे देश में बारा वर्ष में एक बार निल कुरुंजी का पुष्प उगता है इस वर्ष दक्षिन की निलगिरी की पहड़ियों पर यह हमारा निल कुरुंजी का पुष्प जैसे मानों तिरंगे जंडे के अशोग चक्र की तरह देश के आज़ादी के परव में लहल रहा रहा है मेरे प्यारे देश वास्यों आज़ादी का ये परव हम तब मना रहे हैं जहम हमारी बेटियां उत्राखन, हिमाचल, मनिपूर, तेलंगना, आंदरपुदेश इन राज्यों की हमारी बेटियों ने सात समंदर पार किया और सापो समंदर को तिरंगे रंग से रंग करके वो हमारे बीच लौट आई मेरे प्यारे देश्वांचियों हम आज हाती का परवा आज उस समय मना रहे हैं एवरेस विजय तो बहुत हुए है अनेक हमारे वीरों ने अनेक हमारी बेटियों ने एवरेस पर जाकर के तिरंगा जंडा फ़राया है लेकिन इस आजादी के परवबर इस बात को याद करूँगा कि हमारे दूर सुदूर जंगलों में जीने वाले नन्ने मुन्ने आदिवासी बच्चों ने इस बार एवरेस पर तिरंगा जंडा फ़रा करके तिरंगे जंडे की शान और बढ़ा दी है मेरे प्यारे देशवाजियों अभी अभी लोगसभा राजशभा के सत्र पुरे हुई और आपने देखा होगा कि सदन बहुत अच्छे दंग से चले और एक प्रकार से संसत के ये सत्र पूरी तरह सामाजी की न्याय को समर्पित थे दलीत हो पीडीत हो सोसीत हो बंचीत हो महलाये हो उनके हकों की रक्षा करने के लिए हमारी संसत ने संबेदन सिल्था और सजाक्ता के साथ सामाजी की न्याय को और अधिक बलबत्तर बनाया ओबी सीग आयोक को सानों से समयधानिक स्थान के लिए मांग उठ रही थी इस बार संसत ने पिछडे अति पिछडों को उस आयोक समयधानिक दरज्जा दे करके एक सामविधानिक वबस्ता दे करके उनकी हकों के रच्षा करने का प्रयास करा है हम आज उस समय आज हदिक परवा मना रहे हैं जब हमारे देश में उस खबरों ने देश में एक नई चेतना लाई है हर भारतिय दुनिया के किसे भी कौने में कौनर रहता हो आज इस बात का घर्व कर रहा है कि भारत विश्व की छट्थी बड़ी एकोनोमी में अपना नाम दर्ज करा दिया है ऐसे एक सकारात्मग माहूल में सकारात्मग घट्थाओं की स्रिंखला के बीच आज हम आज हादी का परव मना रहे हैं देश को आज हादी दिलाने के लिए पुझ्ज बापू के नेत्रोत में लक्षावदी लोकों ने अपना जीवन खपा दिया जवानी जेलों में गुजार दी कई क्रांतिकारी महापुरुशों ने फांसी के तक पर लटक करके देश की आज हादी के फांसी के फंदों को चुम लिया मैं आज देश वासियों की तरफ से आज हादी के इन वीर सेनानियों को रदाई पुरवक नबन करता हूँ अंतर पुरवक प्रणाम करता हूँ जिस तरंगे जन्डे की आन बान शान हमें जीने जूजने की मरने मिटने की प्रेणा देता है उस तरंगे की शान के लिए देश के सेना के जवान अपने प्राणों की आहूती दे देते हैं हमारे अर्दसाइनिक बल जिंदगी खपा देते हैं हमारे पुलिस बल के जवान सामान ये मानवी की रक्षा के लिए दिन रात देश की सेवा में लगे रहते हैं मैं सभी सेना के जवानों को अर्दसाइनिक बलो को पुलिस के जवानों को उसकी महान सेवा के लिए उनकी त्यात तपस्रिया के लिए उनके पराकरम पुर्शारत के लिए आज तिरंगे जंडे की साक्ष में लाल खिले की प्राचीर से शत शत नमन करता हूँ और उनको बहुत बहुत शुब कामना है देता है इन दिरों देश के अलग अलग कोने से अच्छी वर्सा की खबरे आ रही है तो साथ साथ बाढ़ की भी खबरे आ रही है अती बुरुष्टी और बाढ़ के कारण जिन परिवारों को अपने स्वजन खोने पड़े हैं जिने अपने मुसिबते जेल नी पड़ी हैं उन सब के प्रती देश पूरी शक्ती से उनकी बदद में खड़ा है और जिन्नों ने अपनों को खोया है उनके दुख में मैं सहभागी होता हूँ मेरे प्यारे देश वासियों अगली वैशाखी हमारे जल्यावाला बाग के उस नरसंहार को सौ वर्स हो रहे है देश के सामान ये लोगों ने देश की आजहादी के लिए किस प्रकार से जान की बाजी लगा दी थी और जुल्म की सीमाए कितने लांग चुकी थी जल्यावाला बाग हमारे देश के उन वीरों के व्याद और बलिदान का हमें प्रेणा का संदेश देती है मैं उन सभी वीरों को रुदय पुर्वक आदर पुर्वक नमन करता हूँ मेरे प्यारे देश वासियों यह आज हाद है ऐसे ही नहीं मिली है पुझ्य बापू के नेतरुत्म में अनेग महपुर्शों ने अनेग वीरपुर्शों ने क्रामतिकारियों के नेतरुत्म में अनेग नवजवानों ने सत्याग्रह की दुनिया में रहने वालों ने जमानी जेलों में काट करते हैं हमें देश को आजहादी दिलाई है लेकिन आजहादी के संगर्श में सपनों को भी संजोया है भारत के भव्य रूप को भी उन्होंने मन में अंकित किया है और आधादी के कईवर्श पहले तमुलनाडू के राष्ट कभी सुब्रमिन्नम भारती ने अपने सपनों को शब्दों में पिरोया था और उन्होंने लिखा था एलारूम अमर निलियाई अईडूम नन मुरययी इंदिया अलीगिरिकु अलिकुम इंदिया उलागिरिकु अलिकुम यानि कि भारत उन्होंने आधादी के बाद क्या सपना देखा था सुब्रमिनम भारती ने कहा था भारत पुरी दुनिया के हरत्वरके बंधनों से मुक्ति पाने का रास्ता दिखाएगा मेरे प्यारे देश वास्यों इन महापुरुशों के सपनों को पूरा करने के लिए आधादी के सेनानियों की इच्छाओं को परिपूर्ण करने के लिए देश के कोठी कोठी जनों की आशा अकांचाओं को पूर्ण करने के लिए आधादी के बाद पुझ बाबा साब आमबेड करजी के नित्रुतों में भारत ने एक समावेशी सम्विधान का निर्मान किया यह हमारा समावेशी सम्विधान एक नए भारत के निर्मान का संकल पर लेकर के आया हमारे लिए कुछ जिन्मेवारियां लेकर क्या आया है हमारे लिए सीमा रेखाएं तर करकर क्या आया है हमारे सपनों को साखार करने के लिए समाज के हर वर्त को हर तपके को भारत के हर भूबात को समान डुप से अवसर मिले आगे ले जाने के लिए उसके लिए हमारा समीधान हमें बारदर्शन करता रहा है मेरे प्यारे भाईयों भेनों हमारा समीधान हमें कहता है भारत की तिरंगे जंडेश हमें प्रेणा मिलती है करीबों को न्याई मिले सभी को जन जन को आगे भड़ेने का आउसर मिले हमारा निम्न मध्यंबर मध्यंबर उच्च मध्यंबर उनको आगे भणने में कोई रुकावटे ना आए सरकार की अर्चने ना आए समाज विवस्ता उनके सपनों को दबोच न दे उनको अधीक्तम अउसर मिले वो जितना फलना फुनना चाहे हमें खिलना चाहे हम एक बातावर बनाएं हमारे बुजूर्ग हो हमारे दिव्यांग हो हमारी महिलाएं हो हमारे दलीद, पीडी, सोसित हो हमारे जंगलों में जिन्दी की गुजानने वाले आदिवासी भाई बहन हो हर किसी को उनकी आशाओ अपेछाओ के अनिसार आगे बढ़ने का अवसर मिले एक आफ पंदिर भर हिंदुस्तान हो एक सामरत्वान हिंदुस्तान हो एक विकास की निर्थदर गती को बनाये रखने वाला लगातार नईूचाईयों को पार करने वाला हिंदुस्तान हो दुनिया में हिंदुस्तान की साख हो रिचना ही नहीं हम चाहते हैं कि दुनिया में हिंदुस्तान की दमग भी हो वैसा हिंदुस्तान बनाने के लिए हम चाहते हैं मेरे प्यारे देश वाद्शों मैंने पहले भी टीम इंडिया की कलपणा आपके सबासो करोर देश सबासुआं की भागीदारी होती है जन जन देश को आगे भराने के लिए हमारे साथ जुड़ता सबासो करोर सपने सबासो करोर संकल्प सबासो करोर पुर्शार्थ जब निर्धारित लक्ष की प्राप्ति के लिए सही दिस हमें चल पड़ते हैं तो क्या मैं आच बड़ी नमरता के साथ बड़े आदर के साथ ये जरूर कहना चाहूंगा कि 2014 में इस देश के सबां सो करोन नागरिकों ने फिरिप सर्पकार बना करके वो रुके नहीं थे 2014 में देश वासी सिर्फ सर्कार बना करके रुके नहीं थे लेकिन वे देश बनाने के लिए जूटे भी हैं जूटे भी थे और जूटे रहेंगे भी मैं समयता हूँ यहीं तो हमारे देश की ताकत है सबां सो करोर देश वासी हिंदुस्तान के छे लाग से अधिक गाउं आज स्री अर्विन का अभी जन्म जैन्ती है स्री अर्विन ने बहुत सटिक बात नहीं थी स्री अर्विन ने कहा था रास्त क्या है हमारी मात्रभू में क्या है ये कोई जमीन का टुकड़ा नहीं है नहीं ये सिर्फ संबोधन है नहीं ये कोई कोरी कलपना है राष्ट एक विशाल शक्ति है जो असंग के छोटी छोटी इकाईयों को संगजित उर्जा का मुर्थ रूप देती है स्री अर्वीन की ये कलपना ही आज देश के हर रागरी को आगे देश को ले जहने में जोट रहे हैं लेकिन हम आगे जा रहे हैं वो पता तब तक नहीं चलता है जब तक हम कहां से चले थे उस पर अगर नजर न डाले ते कहां से हमने यात्रा का आरंब किया था अगर उसकी और नहीं देखेंगे तो कहां गए हैं कितना गए हैं इसका साइद अंदाज नहीं आएगा और इसलिए 2013 में हमारा देश जिस रप्तार से चल रहा था जीमन के हर छेत्र में 2013 की रप्तार थी उस 2013 की रप्तार को अगर हम आधार मान के सोचें और पिछले चार साल में जो काम हुए हैं उन कामों को अगर लिखा जो खा ले तो आपको अचरज होगा कि देश की रप्तार क्या है गती क्या है प्रगती कैसे आगे बढ़ रही है सोचालाई ही ले ले अगर सोचालाई बनाने में 2013 की जो रप्तार थी उसी रप्तार से चलते हैं तो शायद कितने दशक बीत जाते हैं सोचालाई सत प्रतीशत बुरा कर देज़े हैं अगर हम गाउं में बिजली पहुचाने की बात को कहें अगर 2013 के आधार के आधार पर सोचें तो गाउं में बिजली पहुचाने के लिए शायद एक दो अस्दसक और लग जाते हैं अगर हम 2013 की रफ्तार से देखें तो लपीजी गैस कनेक्शन गरिब को गरिब मां को धुमा मुक्त बनाने बाला चुला अगर 2013 की रफ्तार से चले होते तो उस काम को पूरा करने में शायद सो साल भी कम पड़ जाते हैं अगर 2013 की रफ्तार से चले होते तो अगर हम 2013 की रफ्तार से अप्टिकल वाइबर नेटवर करते रहते आप्टिकल वाइबर लगाने का काम करते तो तो शायब पीडिया निकल जाती उस गती से आप्टिकल फाइबर हिंदुस्तान के गावों में पहुचाने के लिए ये रफ़तार ये गती ये प्रगती ये लक्ष इस प्राप्ति के लिए हम आगे बढ़े हैं अगनागे एस जायँ प्रगते हैं अब इसको पूरा करना कि सरकार हो समाज हो केंद्र सरकार हो राज्य सरकार समने मिल जूल करके प्रयास करना इंडरनत्र अवस्षक होता है और उसी का परणाव है आद्देख में कैसा बडर लावा आया देश वही है, धर्ती वही है, हवाएं वही है, आस्बान वही है, समंदर वही है, सरकारी दप्तर वही है, फाइले वही है, मिनने प्रक्रियाए करने वाले लोग भी वही है लेकिन चार साल देश पर लाव महसूस कर रहा है देश एक नई चेतना नया उमंग नई संकल्प नई सिद्धी नया पुर्थाब उसको आगे बढ़ रहा है और तभी तो आज देश दो गुनी हाईवे बना रहा है तो देश चार गुना गाओं में नए घर बना रहा है देश आज रिकॉर्ड अनाज का उपादन कर रहा है तो देश आज रिकॉर्ड मोबाइल फोन का मैनुफेक्टरिंग भी कर रहा है देश आज record टेक्टरों की बिक्री हो रही है गाओं का किसान tractor record टेक्टर की खरीदी हो रही है तो दूसरी तरफ देश में आज आज़ाजी के बाद सबसे ज़्यादा, हवाई जहाज खरीदने का भी काम हो रहा है देश आज स्कूलों में सवचाले बनाने के विक्रम कर रहा है तो देश आज नए आएम, नए आई आई टी, नए एम्स इसकी स्थापना कर रहा है देश आज छोटे-छोटे स्थानों पर नए स्कील्स डवलेमेंट के मिशन को आगे बढ़ा करके नए ने सेंटर खोल रहा है, तो हमारे टायर टू, टायर थ्री सिटी में स्टार्ट अप की एक बाड़ आई हुई है, बाड़ आई हुई है भाई योभनो, आज गाउं, गाउं गाउं तक, डिजीटल इंडिया, एक तरफ हम डिजीटल इंडिया को लेके आगे बढ़ रहे हैं, तो एक संबेदन सिल्कर सरकार, एक तरफ डिजीटल हिंदुस्तान बढ़े इसके लिए काम कर रहे हैं, तो दूसरी तरफ, मेरे जो द हमारा देश कर रहा है हमारा देश का किसां इन दिनों आधुनिकता वेज्ञानिकता और जाने के लिए माइक्रो इलिगेशन ड्रिप इलिगेशन स्प्रिंकलर उस पर काम कर रहा है तो दूसरी तरफ 99 पुरानी बंदपड़ी सिचाई के बड़े बड़े प्रोजेक्ट भी चला रहा है हमारे देश की सेना कहीं पर भी प्राकुरुदिक आपड़ा हो पहुंच जाती है संकर्थे गीरे मानों को रक्षा के लिए हमारी सेना करुणा माया मम्ता के साथ पहुंच जाती है लेकिन वोही सेना जब संकल पगले करके चल पड़ती है तो सर्जिकल स्टाइक करके दुष्वनों के दाद खटे करके के आ जाती है ये हमारा देश विकास का कैनवास कितना बढ़ा है एक भी छोड़ देखिए दुसरा छोड़ देखिए देश पुरे बड़े कैनवास पर आज नए उमंग और नए उसका के साथ आगे बढ़ रहा है मैं गुजरात से आ रहा हूँ गुजरात में एक कहावत है निशान चुक माफ लेकिन नहीं माफ निचा निशान इम बड़े होने चाहिए सपने बड़े होने चाहिए उसके लिए मानत पड़ती है जबाब देना पड़ता है लेकिन अगर लक्स बड़े नहीं होगे लक्स दूर के नहीं होंगे तो फिर फैसले भी नहीं होते हैं विकास की यात्रा भी अटक जाती है और इसलिए मेरे प्यारे भाईयों भेनों हमारे लिए आवशक है कि हम बड़े लक्ष ले करके संक्रियलबे के साथ आगे बढ़ने की दिशा में प्रयास करें और जब लक्ष जूलमूल होते हैं होसले बुलंद नहीं होते हैं तो समाज जीवन के जरूरी फैसले भी सानों तक अटके पड़े रहते हैं MSP देख रही हैं इस देश के अर्थसास्त्री मांग कर रहे थे किसान संगर्षन मांग कर रहे थे किसान मांग कर रहा था, राजनितिक दल मांग कर रहे थे, कि किसानों को लागत का डेड़ गुना MSP मिलना चाहिए, सालों से चर्चा चल रही थे, फाइले चलती थी, अटकती थी, लटकती थी, पटकती थी, लेकिन हमने फैसला दिया, हिम्मत के साथ फैसला दिया, कि मेरे द आते थे जी एस्टी लेकिन मिनने नहीं हो पाते थैंसले लेने में मेरा अपना लाब गर्लाब राजनीती चुनाव यही चीजों का दबाव रहता था आज मेरे देश के छोटे छोटे ब्यापारियों की मदद से उनके खुले पन से नए पन को स्विकार रेके उनके सवहाव क कारण आज देश ने जी एस्ट्री लागू कर दिया ब्यापारियों में एक नया विस्वाथ पादा हुआ मैं देश के ब्यापारी आलम को छोटे मोटे उद्योग करने वारे आलम को जी एस्ट्री के साथ सुरू में कठी नहीं आने के बावजुद भी उसको गले से लगा या अस्फिकार किया देश आगे बढ़ा आज हमारे देश के बैंकिंग सेक्टर को ताकतवाद मराने के लिए इंसॉलवंसी का कानून हो बैंक्रप्ची का कानून हो किसने रोका था पहले नहीं होता था इसके लिए एक ताकत लगती है दम लगता है विस्वात लगता है और जनता जनारदन के पती उनने समरपन लगता है तब लेगता है बेनामी संपति का कानून क्यों नहीं लगता है जब होसले बलंद होते हैं देश के लिए कुछ करने का दिरादा होता है तो बेनामी संपति के कानून भी लागू होते हैं मेरे देश की जेवना सेना के जवां तीन तीन चार चार दसक से वन रैंग बन पैंशर के लिए मांग कर रहे थे वो डिसिल्पिन में रहने के कारण आंदोलन नहीं करते थे लेकिन आवाज सुना रहे थे कोई नहीं सुनता था किसी ने तो निर्णे करना होता है आपने में उस निर्णे की जिम्मेवारी दी हमने इसको पुरा कर दिया मेरे प्यारे भाईयों हम कड़े फैसले लेने का सामर्थ रखते हैं क्योंकि देश हीत हमारे लिए स्वर्व परी है दल हित के लिए काम करने वाले हम लोग नहीं और उसे के खारण हम संकल पर लेकर के चल पड़े हैं मेरे प्यारे भाईयों भानो हमें कैसे भूल सकते हैं कि आज बैश्विक अर्थ विवस्ता के कालखन में पूरी दुनिया भारत की भी हर बात को देख रही है आशा अपेक्षा से देख रही है और इसलिए भारत की छोटी छोटी चीजों को भी बड़ी चीजों तो भी विश्व बड़ी गहराई के साथ नजर करता है आप याद करिए 2014 के पहले दुनिया की गनमान ने संचता है दुनिया के गनमान ने अर्थजात ली दुनिया में जिनकी बात को अथिकृत माना जाता है ऐसे लोग कभी हमारे देश के लिए क्या कहा करते हैं वो भी एक जमाना था जब दुनिया से आवाज उटती थी विद्वानों से आवाज उठती थी कि हिंदुस्तान की एकॉनमी रिस्क भरी है उनको रिस्क दिखाई देता था लेकिन आज वही लोग वही संता हैं वही दोस्त बड़े विश्वास के साथ कह रही है कि रिफॉम मॉमेंटम फंडामेंटल को मजबूती दे रहा कैसा बड़ावाव एक समय था घर में हो या घर के बाहर दुनिया एक ही कहती है रेट टैप की बात करती थी रेट टैप की बात करती थी लेकिन आज रेट कार्पेट की बात हो रही है इस अब बिजनेस में हम सो तक पहुंच गये आज पुरा विश्वा इसको गर्व से ले रहा है वो भी दून था जब विश्वा मान करके बैठा था भारत याने पारलिसी पारालिसी भारत याने डिलेड रिफार्म वो बात हम सुनते थे आज भी अख़बार निकाल के देखोगे तो दिखाए देगा लेकिन आज आज दुनिया से में एक ही बात आ रही है रिफार्म पर्फार्म ट्रांस्फार्म एक के बाद एक निती भी शेर समय बद निन्यनों के सिल्सला वो भी एक वक्त था जब विश्वा भारत को फ्रेजाइल फावी में गिनता था दुनिया चिंति थी कि दुनिया को दुबेने में भारत भी अपनी भूमिक आदा कर रहा है फ्रेजाइल फावी में हमारी गिनती हो रही थी लेकिन आज आज दुनिया कह रही है भारत मल्टी प्रिलियन डॉलर के इन्वेस्टमेंट का डेस्टिनेशन बन गया है बहीं से आवाज बदल गई है मेरे भारे भाईयों दुनिया भारत के साथ जुड़ने की चर्टा करते समय हमारे इंफ्रास्टर्चर की चर्टा करते कभी बिजली जाने से ब्लیک आउट हो गया उन दिनों को याद करती है कभी बॉटल नेक्सी चर्टा करती थी लेकिन वही दुनिया बही लोग वही दुनिया को मार्दर्सन करने बाले लोग इन दिनों कह रहे हैं सोया हुआ हाथी, भारत के लिए कह रहे हैं, सोया हुआ हाथी, अब जग चुका है, चल पड़ा है, सोये हुए हाथी ने अपनी दौड शुरू कर दी है, और दुनिया के अर्थे वेत्ता कह रहे हैं, इंटरनेशनल इंस्टिटूशन कह रहे हैं, आने वाले तीन दसक तक, तीस साल तक, विश्व की अर्थ ताकत को भारत गती देने वाला है, भारत एक विश्व के विकास का नया स्रोध बनने वाला है, ऐसा विश्वास आज भारत के लिए पैदा हुआ है. मेरे प्यारे देश वास्चियों, आज आंतराश्टिय मंच पर भारत की साख बड़ी है, नीती नितारित करने वाले छोटे मोटे जिन जिन संगठों में, आज हिंदुस्तान को जगा मिली है, वहां हिंदुस्तान की बात तो सुनना जा रहा है, हिंदुस्तान उसमें दिश आज को बुलंद की है, मेरे प्यारे देश वाईयों, कई वर्षों से जिन संगठों में हमें सदस्ता का इंतुजार था, आज देश को विश्व की अंगिरित संगठों में हमें स्थान मिला है, आज भारत परियावन की चिंतावानों के लिए, ग्लोबल मॉर्ण के लिए प पुरे विश्व में उसकी अगवाई कर रहा है, आज कोई भी हिंदुस्तानी दुनिया में कही पर भी पैर रखता है, तो विश्व का हर देश उसका स्वागत करने के लिए लाला इस होता है, उसकी आँखों में एक चेतना आजाती हिंदुस्तानी को देख करके, भारत के पासपोर्ट की ताकत बढ़ गई है, हर भारतिय के आत्म विश्वास ने एक नई उर्जा, नया उमंग लेकर के आगे बढ़ने का संकल पर कैदा किया है, मेरे प्यारे देश वाजिव, विश्व में तहीं पर भी, अगर मेरा हिंदुस्तानी संकट में है, तो आज उसे भर इतना है, जिसके कारण हम आप देख रहे हैं, मेरे प्यारे देश पास, विश्व में भी, भारत की तरफ देखने का नजरिया जैसे बढ़ला है, वैसे ही, हिंदुस्तान में भी, जब कभी नौर्थ इसकी चर्चा आथ हुती थी, तो क्या खबरे आते थी, वो खबरे जो लगता था, कि अच्छा हूँ, ऐसी खबरे ना है तो अच्छा हूँ, लेकिन आज, मेरे भाईू बेहनों, नौर्थ इस्ट एक प्रकार से, उन खबरों को लेकर के आ रहा है, जो देश को भी प्रेना दे रहा है, अज खेल के मैदान बे देखिए, हमारे नौर्थ इसकी द गई और राद भर गाउन नाचता रहा, आज नौर्थ इस्ट से ये खबर आ रही है, आज नौर्थ इस्ट में हाई वे, रेलिवे, एर वेज, वाटर वेज, और इनफरमेशन वेज, आई वेज, उसकी खबर आ रही है, नौर्थ इसके तरब, आज बिजली के ट्रांस्पि वहाँ बीपियों खोल रहे हैं, आज हमारे सिक्षा संस्थान नए बन रहे हैं, आज हमारा नौर्थ इस्ट और इनिक फार्मिंग का हब बन रहा है, आज हमारा नौर्थ इस्ट स्पोर्स उनिवर्सिटी के मेजबानी कर रहा है, भाईयों भेनों, एक समय था, जब नौर् तिसके दर्वाजे पर लाकर के खड़ा कर दिया है भाई और भेनों आज हमारा देश 35 प्रतिसत जन संग्या 35 साल की उमर की हम देश के जमानों के लिए गर्व कर रहे हैं देश की युवागों पिड़ी का गर्व कर रहे हैं हमारे देश की युवागों ने आज अर्थ के सारे मान नंडों को बदल दिया प्रगेती के सारे मान नंडों में एक नाया रही है भर दिया कभी बड़े शहरों की चर्चा हुआ करती थी आज हमारा देश टायर टू टायर थ्री सिटी की बात कर रहा है कभी गाउं के अंदर जा करके आज दुनी खेती में लगे हुए नवजवान की चर्चा कर रही है हमारे देश की नवजवान ने नेचर अब जोब उसको पुरी तरह बदल दिया है स्टार्ट अप हो बिपी हो हो इकॉमर्स हो मोबिलिटी का खेत्र हो ऐसे नए खेत्रों को आज मेरे देश का नवजवान अपने सीने में बंद करके नई उंचाईयों पर देश को ले जाने के लिए लगा हुआ है मेरे पैरे भाईयों बैना तेरा करोण मुद्रा लोन बहुत बड़ी बात होती है तेरा करोण और उसमें भी चार करोण वो लोग है वो नवजवान है जिनोंने जिन्दगी में पहली बार कहीं से लोन लिया है और अपने पैरों पर खड़े होकर के स्वरोजगार पर आगे बढ़ रहा है यह अपने आप में एक बदले हुए बदले हुए बातावरं का एक जीता जाकता हुदा रहा है आज हिंदुस्तान के गावों में डिजिटल इंडिया के सपने को आगे ले जाने के लिए तीन लाख हिंदुस्तान के आधे से ज़्यादा गावों में कॉमन सर्विस सेंटर मेरे देश की युवा बेटे और बेटियां चला रही है और हर गाव को हर नागरी को पलक जलबते विश्व के साथ जोडने के लिए इन्फर्मेशन टेक्नोलोजी का भरपुर उप्योग कर रहे हैं मेरे भाई और भेनों आज मेरे देश में इन्फास्ट्रेक्टर के नए रूप ले लिए है रेल की गती हो रोड की गती हो आएबे हो हाईबे हो नए अरपोर हो एक प्रकार से हमारा देश बहुत तेज गती से आगे बढ़ रहा है मेरे प्यारे भाईयों भेनों हमारे देश के बैग्यानिकों ने भी देश के नाम को रोशन करने में कभी कोई कमी नहीं रखी विश्वा के संदर बेव हो और भारत के आवश्चता के संदर पे कौन हिंदुस्तानी गर्वने ही करेगा जब मेरे देश के वेग्यानिकों ने एक साथ सो से अधिक सैटलाइट आसमान में छोड़ करके दुनिया को चकित कर दिया था ये सामर्थ है हमारे वेग्यानिकों का है हमारे वेग्यानिकों का पुरसार था कि मंगला यनकी सभलता और पहले ही प्रयास में सभलता विश्व के अंदर हमारे लोग मंगल के कक्षा में प्रवेश किया वहां तक पहुँचे यह अपने आप में हमारे वैज्ञानों के शित्ति थी आने वाले कुछ दिरों में हमारे वैज्ञानों के अधार कल्पना और सोच के प्रणाम सरूप नाविक उसको हम लॉंच करने जा रहे हैं देश के मच्वारों को देश के सामान नागरिक को नाविक के दोरा दिशादर्सन का एक बहुत बड़ा काम आने वाले कुछी दिनों में हम लगाएंगे मेरे प्यारे देश वासियों आज इस लाल के लिए की प्राचीर से मैं देश वासियों को एक खुश खबरी सुनाना चाहता हूँ हमारा देश अंत्रीक्ष की दुनिया में प्रगदी करता रहा है लेकिन हमने सपना देखा है हमारे वैज्यानिकों ने सपना देखा है हमारे देश ने संकत किया है कि 2022 जब आज हादी के 75 साल होंगे तब यह हो सके दूस से पहले आज हादी के 75 साल मनाएंगे ताब तब माँ भारत का कोई संतान चाहे बेटा हो या बेटी कोई भी हो सकता है बे अंतरीक्ष में जाएंगे हाथ में तिरंगा जंडा ले करके जाएंगे आज हादी के 75 साल के पहले इस सपने को पूरा करना है मंगरियान से ले करके भारत के बेग्यानिकों ने जो अपने ताकत का परिचे करवाया है अब हम मानव सहीत गगनियान ले करके चलेंगे और ये गगनियान जब अंतरीक्ष में जाएगा हिंदुस्तान ही ले करके जाएगा हिंदुस्तान के मग्यानिकों के द्वारा हुआ हिंदुस्तान के पुर्शार्ट के द्वारा हुआ होगा तब विश्व के अंदर हम चोथे देश बन जाएंगे जो मानव को अंतरिछ में पहुँचाने वाले बन जाएंगे भायो भनो मैं देश के बेज्ञानिकों को देश के टक्नीशन्स को मैं रुबे से बहुत बहुत बधाई देता हूँ इस महान काम के लिए भायो भनो हमारा देश आज अन्न के भंडार से भरा हुआ विक्रम अनुत्पादन मैं देश के किसानों को खेथर मद्दूरों को क्रिशी के खेथर में काम करने वाले विज्ञानिकों को देश में क्रिशी क्रांती को सफलता पुर्वग आगे बढ़ाने के लिए रदे से बहुत बहुत बधाई देता हूँ लेकिन भाई यो भेनो अब वक्त बदल चुका है हमारे किसान को भी अमे कृशी बाजार को भी वैश्विक चुनवतियों का सामना करणा होता है वैश्विक बाजार का सामना करना होता है जन संग अवर्दी होती हो जमिन कम होती जाती हो तब हमारी कृशी को आधुनिक बनाना वैज्यानिक बनाना टेकनोलोजी के अधार को आगे ले जाना ये समय की मांग हो और लिट लिए आज हमारा पूरा ध्यान कृशी छेत्र में आधुनिकता लाने के लिए बदलाव लाने के लिए चल रहा है हमने सपना देखा है किसानों की आए दो गुनी करने का आजादी के 75 साल हो किसानों की आए दो गुनी करने का सपना देखा है कई लोगों को इस पर आशंका होती है बहुत स्वाभाविक है जिनको आशंका होती है बहुत स्वाभाविक है लेकिन हम लक्स ल प्त्थर पर लकील करने की सभावाले लोग मक्षन पर लकील को कोई भी कर लेता है अरे प्त्थर पर लकील करने के लिए पसीना बहाना पड़ता है योजना बनानी पडती है जीजान से जुटना पड़ता है और इस लिए आज़ादी के 75 साल होंगे तब तक देश के किसानों को साथ ले करके क्रिसी में आदूनी काला करके क्रिसी के फ़रक प्वर्क चोड़ा करके हम आफ चाहते हैं 20 से ले करके 22 तक हम value addition करना चाहते हैं हम आदूनी करना करना चाहते हैं और कई नहीं फचले भी अब रेकॉर्ड उत्पादन करने चाज़ आगे बढ़ रही है यह अपने आप में पहली बार हम देश में एगरी कल्चर एक्सपर्ट पॉलिसी की दिशा में आगे बढ़ रहे हैं ताकि हम हमारे देश का किसान भी विश्व बाजार के अंदर ताकित के साथ खड़ा रहे आज नई क्रिशी क्रांती और्गनिक फार्मिंग ब्लू रिवालुशन स्वीट रिवालुशन सोलार फार्मिंग यह नए दाइरे खुल चुके हैं उसको लेकर के हम आगे बढ़ना चाहते हैं हम खुशी की बात है का आज हमारा देश दुनिया में सेकन हाइस मचली उत्पादन में पहुच चुका है और देखते ही देखते हैं वो नंबर एक पर भी पहुचने वाला है आज हनी सहत का एक्सपोर्ट दो गुना हो गया है आज गन्ना किसानों के लिए खुशी होगी कि हमारे इथेनौल का उत्पादन तीन गुना हो गया है यानि एक प्रकार से ग्रामी अर्थेबवस्ता में जीतना कुरुशी का महत्व है उतना ही ओन कारोबारों का है और इसलिए हम लिमेंसेल फेल्प गुरुप के द्वारा अर्बो खर्बो गुरुप्यों के माद्यम से गाउं की जो समसादन है गाउं का जो सामर्थ है उसको भी हम आगे बढ़ना चाहते हैं और उस दिशा में हम प्रयास कर रहे हैं खादी पुझजबापू का नाम उसके साथ जुड़ा हुआ है आज़ाजी से अब तक जितनी खादी बेचने की परंपा थी मैं आज नम्रता से कहना चाहता हूं खादी की बिक्री पहले से डबल हो गई है गरीब लोगों के रात में रोजी रोटी पहुंची है मेरे भाईयो भेलों सोलार फार्मिंग मेरा देश का किसान अब सोलार फार्मिंग की और भी बल देने लागा है खेती के सिवाए के समय वो सोलार फार्मिंग से भी बिजली बेज करके भी कमाई कर सकता है हमारा हद करगा कर्च तलाने वाला व्यक्ति हमारे हैंडलूम की दुनिया के लोग ये भी रोजी रोटी कमाने लगे है मेरे प्यारे भाइव भीशनो अमारे डेश में आर्थिक विकास हो आर्थिक सम्रुद् MARTIN हो लेकिन इन सब के बावजुद भी मानव की घरिमा यह सुप्रीम होती है मानव की गरिमा के बिना देश संतुलित रुप से न जी सकता है ने चल सकता है ने पढ़ सकता है और इसलिए व्यक्ति की गरिमा व्यक्ति का सम्मान हमने उन योजनाओं को ले करके आगे बढ़ना चाहिए ताकि वो सम्मान भर जिन्दगी जी सके गर्व से जिन्दी जी सके नीतियां ऐसी हो रीति ऐसी हो नियत ऐसी हो कि जिसके कारण सामान ने मानवी गरीब से गरीब मानवी भी हर किसी को अपने आपको बराबरी के साथ जीने का आउसर देखता हो और इसलिए उजवला योजना हो हमने गरीब के घर म बिजली पहुंचाने का काम किया हो स्रमेव जैतर को बल देते हुए हम आगे बढ़ने के दिशा में काम कर रहे हैं कली हमने हमारे महा महिम राष्ट पतीजी का उद्वधन सुरा उन्होंने बड़े विस्तार से ग्राम स्वराज अभियान का वरण किया किस प्रकार से 65,000 तो कहते हैं नीतिया तो बनती है लेकिन लास्ट पाइड डिलिवरी नहीं हुई कल राष्ट पतीजी ने बड़े अच्छे तरीके से बढ़न किया कि किस प्रकार से आकांची जीलों के 65,000 गाउं में दिल्ली से चली हुई योजना को गरीब के घर तक पिछडे गाउं तक क तो कुछ लोगों ने उसका मजाक उड़ाया था मखोल उड़ाया था कुछ लोगों ने ये भी कहा था अरे सरकार के पास बहुत सारे काम है यह स्वच्छता जैसे में अपनी उर्जा क्यों खपा रहे हैं लेकिन भाईयों बहनों पिछले दिनों डबली हो की रिपोर्ट आ कौन हिंदुस्तानी होगा जिसको सुच्छता में भागीदार बनकरके इन तीन लागबच्चों की जिन्दगी बचाने का पुंड पाने का आउसर नहीं पिला गरीभ के तीन लागबच्छों की जिन्दगी बचना कितना बड़ा मानवता का काम है बिश्व संस्था इसको कर रही है भाईयों भेनों अगला सर्ष मात्मा गांदी के 150 वी जैंति का वर्ष है पुझ्ज बापु ने अपने जीवन में आजादी से भी जादा महत्व स्वच्छता को दिया था और वह कहते थे हमने भी आज गांदी बापु के 150 वर्ष स्वच्छ भारत आजादी मिली सत्याग रहियों से स्वच्छता मिलेगी स्वच्छाग रहियों से गांदी जी ने सत्याग रही तैयार किये थे और गांदी जी की प्रेरणा ने स्वच्छाग रही तैयार किये है और आने वाले 150 वी जैंतिजम मनाएंगे तब ये देश पुझ्जबापू को स्वच्छ भारत के रुपे ये हमारे कोटी कोटी स्वच्छाग रही मापुझ्जबापू को कारियान जली समर्पित करेंगे और एक प्रकार से जिन सपनों को ले करके हम चले हैं उस सपनों को पूरा करें मेरे भाईयों भेनों इस सही है कि स्वच्छता ने तिन लाख लोगों की जिन्दी के को बचाया है लेकिन आरोग्या कभी बिमारी कितना ही मद्यंबर का सुखी परिवार क्यों नहों अच्छी खासी आई रखने वाला व्यक्ति क्यों नहों गरीब क्यों नहों एक बार घर में बिमारी आ जाएं तो ब्यक्ति नहीं पूरा परिवार बिमार हो जाता है कभी पीड़ी दर पीड़ी बिमारी के चक्र में फस जाता है देश के गरीब से गरीब ब्यक्ति को सामान ये जन को आरोग्य की सुविधा मिले इसलिए गंबीर बिमारियों के लिए और बड़ी अस्पतालों में सामान्य मानवी को भी आरोग्य की सुविधा मिले, मुप्तमे मिले और इसलिए भारत सरकार ने प्रधान मंत्री जन आरोग्य अभियान प्रारम करने का तैक किया है ये प्रधान मंत्री जन आरोग्य अभियान के तहट आईश्मान भारत योजना के तहट इस देश के दस करोड परिवार ये प्रारम्भिक हैं आने वाले दिनों में निम्ड मद्यंबर, मद्यंबर, उच्च मद्यंबर उसको भी इसका लाब मिलने वाला है और इसलिए दस करोड परिवारों को, याने करिब करिब पचास करोड नागरीक हर परिवार को पांच लाख रुपिया सालाना, ये हेल्थ एश्मान देरे की योजना है, जे हम इस देश को देने वाले हैं और आज 15 आगत से इसके लिए जो टेक्नोलोजी के टूल बने हैं, क्योंकि ये टेक्नोलोजी डिवन व्यवस्ता है, ट्रांस्परंसी पर बल हो, किसी सामान्य व्यक्ति को ये अवसर पाने में दिक्कत ना हो, तो रुकावट ना हो, इसमें टेक्नोलोजी इंट्रवेंशन बहुत महत्वपूर है, आज 15 आगत से आने बाले 4, 5, 6 सब्तां देश के अलग-अलग कौने में इस टेक्नोलोजी का टेस्टिंग शुरू हो रहा है, और फुल प्रूप बनाने की दिशा में ये प्रयास चल रहा है, और फिर ये योजना को आगे बढ़ाने के लिए 25 सितंबर, पंडित दिन दयाल उपध्याय की जन्म जेंती पर पूरे देश में ये प्रधान मंत्री जन्द आरोग ये अभियान लांच कर दिया जाएगा, और उसका परणाम ये होने वाला है, कि देश के गरीब व्यक्ति में अब बिमारी के संकट से जूजना नहीं उसका परिवार तबाह नहीं हो जाएगा, और देश में भी मद्नमर की परिवारों के लिए नवजबानों के लिए आरोगे के छेत्र में नए अवसर फुलेंगे, टायर टू, टायर त्री सिटी में नए अस्पताल बनेंगे, बहुत बड़ी मात्रा में मेडिकल स्टाप ल कोई गरीब गरीबी में मरना नहीं चाहता है, कोई गरीब अपने बच्चों को विरासत में गरीबी दे करके जाना नहीं चाहता है, वो छेक पटा रहा होता है जिंदगी बर गरीबी से बहार निकालने के लिए और इस संकर से बहार आने के लिए गरीब को ससक्त बनाना यह यही उपचार है यही उपाय है हमने पिछले चार साल में गरीब को ससक्त बनाने की दिशा में बल दिया है हमारा प्रयास रहा है गरीब ससक्त हो और अभी अभी एक अंतराश्य समस्ता ने एक बहुत अच्छी रिपोर्ट निकाली है उन्होंने कहा है कि पिछले दो वर्ष में भारत में पांच करोड गरीब गरीबी की रेखा से बहार आये है भाई यो भेड़ो जब गरीब के ससक्तिकरण का काम करते हैं और जब मैं आईश्वान भारत की बात करता था दस करोर परिवार यहने क्या पचास करोर जनसंग यहने क्या बहुत कम लोगों कंदाज होगा कितनी बड़ी योजना है अगर म अमेरिका कैनेडा और मेक्सिको इसकी जनसंख्या मिला लूँ तो करीब करीब इतने लाभारती यह आईश्मान भारत योजना में है अगर मैं पूरे यूरोप की जनसंख्या जिन लो तो करीब करीब उतनी ही जनसंख्या भारत में इस आईश्मान भारत के लाभारती बनने बाले हैं भाई औ भेनो गरीब को ससकता बनाने के लिए हमने अनेक योजनाय बने हैं लेकिन योजनाय तो कभी बनती है लेकिन बिचो लिए कटकी कंपनी उस में से मलाई खा लेती है गरीब को गरीब के हका मिलता नहीं है खाजाने से पैसा जाता है कांगेच पे योजनाय दिखती है देश लूरता चला जाता है और सरकारे आँखे मुंद करके बैख रही सकती है और मैं तो कतई नहीं बैठ सकता हूं और इसलिए भाई योभेनो हमारे विवस्ता में जो आई विकृतिया है उस विकृतियों को खत पादा करना बहुत आवश्यक है और यह दाईत्वा राज्य हो केंद्र हो स्थानिय स्वराज की संताय हो हम समने मिलकर के निभाना होगा और इसको आगे बढ़ाना होगा आप जान करके हरान होंगे जब से हम इस सफाई अभ्यान में लगे हैं लिकेजिज बंद करने में ल लाभारती डुप्लिकेट गैस कनेक्शन वाला कोई राशनकार का लाभारती होता था कोई स्कॉलर्शिप का लाभारती होता था कोई पेंशन का लाभारती होता था लाम मिलते थे लेकिन 6 करोड लोग ऐसे थे जो कभी पैदाही नहीं हुए जिनका कहीं अस्तित्व ही नही और च्छे ब niemand करोन कि लोगों को परिशानी हुई हुगी जो इंसान पैदा नहुवा को इंसान धर्टी कर नहीं है इस सरकार मुजक्त को रोका है बरस्टा चार इसंडरों को रोकने की दिस्कान हुए यह कण परणाम क्या है करीम 90,000 करोड रुपिया ये छोटी रखम नहीं है 90,000 करोड रुपिया जो गलत लोगों के हाथ में गलत तरीके से गलत कामनामों से चले जाते थे वो आज देश की तीजोरी में बचे हैं जो देश के सामान ने मानवी की भलाई के लिए काम आ रहा है भाई यो बेहनों ये होता क्यों है ये देश गरिब की गरिमा के लिए काम करने वारा देश है हमारा देश का गरिब सम्मान से जीए इसके लिए काम करने रहा है लेकिन ये बिचोलिये क्या करते थे आपको पता होगा बाजार में गेहूं की कीमत 24-25 रुपिय है जबकि राशनकार पर सरकार वो गेहूं 24-25 रुपिय में खरीद करके सिर्फ 2 रुपिय में गरीब तक पहुंचाती है चावल बाजार में कीमत 30-32 रुपिया है लेकिन गरीब को चावल मिले इसलिए सरकार 30-32 रुपिय में खरीद करके 3 रुपिय में राशनकार वाले गरीब तक पहुंचाती है याने की एक किलो गोहूं को चोरी खर ले गलत फरजी नाम से तो उसको तो 20-25 रुपिय ऐसे ही मिल जाते है एक किलो चावल मार ले तो उसको 30-35 रुपिय ऐसे ही मिल जाते है और इसी कारण ये फरजी नामों से कारोबार चलता था और जब गरीब राशनकार दुकान पे जाता था वो कहता दा राशन खतम हो गया राशन वहां से निकल के दूसरी दुकान पे चला जाता था और वो 2 रुपिय से मिलने वाला राशन मेरे गरीब को 25-25 रुपिय से खर कोटी कोटी गरिवों को दो रुपिये में तन रुपिये में खाना मिलता है सरकार उसके लिए बहुत बड़ा आर्थिक खर्द कर रही है लेकिन इसकी क्रेडिट सरकार को नहीं जाती है और मैं आज विशेश रुप से मेरे देश के इमानदार करदाताओं से कहना चाहता हूँ कि आज जब दोपर को आप खाना खाते हो पल भर के लिए परिवार के साथ बैठ करके मेरी बात को याद करना मैं आज इमानदार करदाताओं कि दिल को छूना चाहता उनके मनमंदिर्ट में नमन करने के लिए मैं जा रहा हूँ मेरे देश्वासियों जो इमानदार करदाता है जो टैक्स देता है मैं आपको भी स्वाद दिलाता हूँ कि जो इमानदार व्यक्ति कर देता है उन पैसों से ये योजनाई चलती है ये योजनाओं के पुन्याई अगर किसी को मिलती है तो सरकार को नहीं मेरे इमानदार कर देताओं को मिलती है टैक्स पेर को मिलती है और इसलिए जब आप खाना खाने के लिए बैठते हैं तो आप विश्वास कीजिए आपके कर देने की इमानदार प्रक्रिया का परिणाम है कि जब आप खाना खा रहे हैं उसी समय तीन गरीब परिवार भी खाना खा रहे हैं जिसका पुन्य इमानदार करदाता को मिलता है और गरीब का फेड भलता है हो देशается देश पे कर न भरने के हबा बनाई यहा रही है लेकिन जब करदाता को पता चलता है कि उससे कर से उसके टैक से भले वह अपने घर में बैठा है एर कंडिशन कमर में बैठा है लेकिन उसके टैक्से उसी समय तीन गरिवा परिवार अपना पेट भर रहे हैं इससे बड़ा जीवन का संतोष क्या सकता है इसके उससे ज़्यादा मन को पुन्य क्या हो सकता है भाईयो भेनो आदेश इमानदारी का उत्सव ले करके आगे बढ़ रहा है और इमानदारी का उत्सव ले करके चल रहा है देश में 2013 तक डारेक्ट टैक्स देने वालों की संख्या 4 करोड थी याने पिछले 70 साल की हमारी गतिविदी का परड़ाम था कि देश में डारेक्ट टैक्स देने वाले 4 करोड लोग थे लेकिन भाईयों भाईयों नो ये 4 करोड से भी कम 2013 तक और आज ये संख्या करीब करीब दो गुना हो करके पोने 7 करोड हो गई है कहा 3 सारे 3 पोने 4 करोड और कहा पोने 7 करोड ये इमानदारी का जीता जागता उदारन है देश इमानदारी की और चल पड़ा है इसका उदारन है इन डारेक्ट टैक्स सत्तर सान में हमारे देश में जितने इंडारेक्ट टेक्ट में उद्दे मी जुड़े थे वो सत्तर साल में सत्तर लाग का आंकड़ा पहुँचा था सत्तर साल में सत्तर लाग लेकिन सिर्प GST आने के बाद पिछले एक वर्ष में एक वर्स में ये सत्तर लाग का आखड़ा एक करोड सोला लाग पर पोँच गया भाईयो भनो मेरा देश का हर व्यक्ति आज इमान दारी के उत्सों में आगे आ रहा है जो भी आगे आ रहे हैं मैं उनको नमन करता हूँ जो आगे जाना चाहते हैं मैं उनको विस्वाद दिलाना चाहता हूँ अब देश परेशानियों से मुक्त गवर पुड़ करदाता का जीमन बनाने के लिए प्रतिविद्ध है मैं करदाताओं को विस्वाद दिलाना चाहता हूँ आप देश को बनाने में योगदान दे रहे हैं आपकी परेशानिया यह हमारी परेशानिया है हम आपके साथ करे हैं क्योंकि आपके योगदान से हमें देश को आगे बढ़ाना है और इसलिए भाई यो भेनो हम काला धन ब्रसाचार को माफ नहीं करेंगे कितनी यह आफ़ते क्यों न आए इस मार को मैं छोड़ने वाला नहीं हूँ मेरे देश वाजियो क्योंकि देश को दिमक की तरह इनी बिमारियों ने तबाह करके रखा हुआ है और इसलिए हमने आपने देखा होगा अब दिल्ली के गलियारों में पावर ब्रोकर नजर नहीं आते हैं अगर दिल्ली में कहीं गुंज सुनाई देती हैं तो पूबर की गुंज सुनाई देती हैं भाईयों भेनों ये वक्त बदल चुका है हम ने देश में कुछ लोग अपने गरों में बैठके कहते थे यो बैनो भाई बतिजे बाद को हमने खतम करें तीन लाख संदिग करें त्रांस्परेंट बनाने के लिए ओनलाइन प्रक्रिया चालू करें हमने आईटी टेक्नलोजी के उप्योग किया है और उसका परिणाम है कि आज परियावरण एक समय था परियावरण की मंजुरी याने करप्शन के पाहण चरते जाना तब जाकर के मिलती थी भायो भेनो हमने उसको ट्रांस्परेंट कर दिया है ऑनलाइन कर दिया है कोई भी व्यक्ति उसको देख सकता है और भारत के संसाधनों का सही उप्योग हो इस पर हम काम कर सकते हैं कि भारत की सुप्रिम कौट में आज तीन बहला मान्य न्यादीश आज हमारे देश को न्याई दे रही हैं भायो भेनो मुझे गर्व है हिन अजाजी के बाद ये पहली कैबिनेट है जिसमें सरवाधीक महिलाओं को स्थान मिला है भायो भेनो मैं आज इस मंच से मेरी कुछ बेटियां बहंदूर बेटियों को एक खुश खबरी देना चाहता हूं भारतिय ससस्त्र सेना में शौर्ट सर्विस कमिशन के माध्यम से नियूक्त महिला अधिकारियों को शौर्ट सर्विस कमिशन के माध्यम से महिला अधिकारियों को पूरू समकष अधिकारियों की तरह पारदर्शी चरेन प्रक्रियादवारा स्थाई कमिशन का मैं आज गोशना करता हूं जो हमारी लाखोत बेटियां आज युनिफॉर्म की जिंदगी जी रही है देश के ल दे रहा हूं लाल किले की प्राचीर से दे रहा हूं देश की महलाником के नए और सक्ति शाली भार्रक के निरमाड मैं कंदे से कंदे मिला करके चल रही है कि हमारी माँ बहनों का गर्व उनका योगदा उनका सामर्थ अधिश अनुभव कर रहा है खेट से लेकर खेट के मैदा तक हमारी महलाएं हिंदुस का तिरंगा जंडा उंचा कर रही है। सर्पन से लेकर के संसत तक हमारे देश की महलाएं देश के विकास के लिए अपना योगदान दे रही है। स्कूल से लेकर के सेना तक हमारे देश की महलाएं आज कंदे से कंदा मिला करके आगे बढ़ रही है। बलातकार पीडा दाये लेकिन बलातकार की शिकार उस बेटी को जितनी पीडा होती है उससे लाखों गुना पीडा हमें देशवाचियों को देश को जंता को हरे को लाखों गुना पीडा होनी चाहिए। भाई यो बेहनों ये राक्ससी मनोवरती उससे समाच को मुक्त कराना होगा। देश को मुक्त कराना होगा। कानून अपना काम कर रहा है। पिछले दिनों मद्द प्रदेश में पांच दिन के अंदर कटनी में बलातकारियों के केस पांच दिन चला और पांच दिन में फांसी की सजा सुना दी गई। उसी प्रकार से राजस्तान में भी कुछी दिनों में बलातकारियों के केस चले और उनको फांसी की सजा सुना दी गई। आज ये फांसी की खबरें जितनी जादा प्रचारित होगी इन राक्सेसी मनोवरती के लोगों में भाय पैदा होगा। हमें इन खबरों को प्रचारित करना चाहिए अब फांसी पे लटकना तै हो रहा है ये अब लोगों को पता चलना चाहिए और राक्सेसी बृत्ती की मानसिक्ता वालों को भाय होना चाहिए हमें इस मानसिक्ता पर प्रहार करने की अवज़ सकता है इस विकृती पर प्रहार करने की अवज़ सकता है और भाईयों भेनो यही सोच यही विकृती अक्षम में अपरादों को जन्म देती है और उटसे हमें हमारे लिए सुप्रीम है रूल अफ लौ उसमें कोई कमप्रबाज नहीं हो सकता है किसी को भी कानून हाथ में लेने का हक नहीं दिया जा सकता है और परिवार में भी स्कूलों में कॉलेज में प्रचार माध्यों में हमारे बच्चों की हमारी नई पीडी फूल जैसे नादान बच्चों की परवरिश ऐसे हो ताकि उसके रगों में संसकार हो महिलाओं का गवरव करने का उसके दिल दिमाग में भरा हो कि महिलाओं का सम्मान ये जीवन जीने का सही तरीका होता है नारी का गरो ये जीने का सही रास्ता हो सकता है ये हमें अब परिवारों में भी ये संसकार बेने होंगे भाईयों बेहनों मेरी मुस्लिम महलाए बेहने उनको मैं आज लाल के लिए से विश्वाद दिलाना चाहता हूँ तिन तलाग की कुरिती ने हमारे देश की मुस्लिम बेटियों की जिन्दगी को तबाह करके रखा हुआ और जिनको तलाग नहीं मिला है वो भी इस दबाओं में गुजारा कर रही है इस सत्र में भी हमने पार्लामेंट पे कानून लाकर के हमारी इन महिलाओं को कुरितीयों से मुक्ति दलाने का बिड़ा उठाया था लेकिन अभी भी कुछ लोग हैं जो इसे पारित नहीं होने देते हैं लेकिन मैं मेरे देश की पीडित माता और बेहनों को मेरे मुस्लिम बेटियों को मैं भी स्वाद दिलाता हूँ कि मैं उनके न्याई के लिए उनके हक के लिए करने में कुछ भी कमी नहीं रखूंगा और मैं आपके आशाक आंच्छाओं को पूर्ण करके रहूंगा मेरे प्यारे देश वाद्यों सेना हो अर्दसाइनिक हो अर्दसाइनिक बल हो हमारे पुलिस बल हो हमारी खूफिया एजन्सियों इनकी एक जूटा ने देश में आंतरिक सुरक्षा को एक बहुत बड़ी ताकत दी है एक आंतरिक सुरक्षा का एसास प्यदा किया है एक शांति के वातावर्ण को उनके इस्तियाग तपस्या और कठोर परिश्यम के कारण एक नया विश्वात पैदा हुआ है भायो बैनों आए दिन नौर्थ इस्ट में हिंसक घटनाओं की खबरे आती थी अलगावबाद की खबरे आती थी बंबंदू पिस्तोल की घटनाएं सुना ही देती थी लेकिन आज एक आम फोर्जी स्पेशल पावर एक्ट जो तिन तिन चार चार दसक से लगा हुआ था आज मुझे खुशी है कि हमारे सुरच्षा बलों के प्रयासों के कारण राज्य सरकारों की सक्रियता के कारण केंद्र और राज्य की विकास की योजनाओं के कारण जन सामान्य को जोड़ने के प्रयासों का परणाम है कि आज कई वर्षों के बाद त्रिपूरा और मेगावे दो राज्य पूरी तरह आम फोर्सी स्पेशल पावर एक्से मुक्तभ हो गए है और उनाचल प्रदेश के भी कई जिले इससे मुक्तभ हो गए है इने गुने जिलों में अब ये स्थिती बचिए लेप्पिंग एक्सिमीजम माववाद देश को रक्त से रंजीत कर रहा है आए दिन हिंसा की बारदाते करना भाग जाना जंगलों में छिप जाना लेकिन लगातार हमारे सुरक्षा बलों के प्रयासों के कारण मौत के साएं में जीने के लिए मजबूर कर रहा था आज वो कम हो करके करीब करीम 90 जिलों तक आ गया है और वो बहुत तेजी से आगे बढ़ रहा है भाई यो बहनो जम्मो और कश्मी अटल व्याहरी बाजपईजी ने हमें रास्ता दिका है और वही रास्ता सही है उसी रास्ते पर हम चलना चाहते हैं बाजपईजी ने कहा था इंसानियत जम्मूरियत और कश्मीरियत इन तीन मुर्ली मुद्वा को लेकर के हम कश्मीर के विकास के लिए चाहे लदाख हो चाहे जम्मो हो या स्वीन अगर बेली हो संपुलित विकास हो समान विकास हो वहां के सामान ने मान भी की आखसा कांख्षाओं को पुर्ण हो इन्फरस्टेक्टर को बन मिले और साथ साथ जन जन को गले लगा करके चले इसी भाव के साथ हम आगे बढ़ना चाहते हैं हम गोली और गाली के रास्ते पर नहीं गले लगा करके मेरे कश्वीर के देजभक्ती से जीने वाले लोकों के साथ आगे बढ़ना चाहते हैं भाई यो बेनों सिचाई की परियोजनाई आगे बढ़ रही है आई आई टी आई एम एमस उसका निर्मान कारियत तेजी से चल रहा है दल जिल के पुना निर्मान का पुनरुदार का काम भी और हम चला रहे हैं और सबसे बड़ी बात है आने वाले दिनों में जम्मू कश् कश्मीर में हमें पंच्याईोंतों के ना थानिये निकाओं के चुनाओ दीजिए किसी न किसी कारण से रुका हुआ था मुझे खुषी है कि आने वाले कुछी महिरों में जम्मू कश्मीर में गाउं के लोगों को अपना हग जिताने का आउसर मिलेगा अपना स्वयं देव हुए पंच के पास ताकत आएगी और इसलिए बहुत निकट भविश्वें पंच आयोतों के चुना हो सानिय नगर निकायों के चुना हो उसकी दिशा में हम आगे बढ़ रहे हैं भाईयों बेनों हमें देश को नई उचाईयों पर ले जाना है जन सामान्य और हमारा मंत्र रहा है सबका साथ सबका विकास कोई भेजबाव नहीं कोई मेरा तेरा नहीं कोई अपना पराया नहीं कोई भाई भती जावाद नहीं सबका साथ याने सबका साथ और इसलिए हम ऐसे लक्षताय करके चलते हैं और मैं आज फिर एक बार इस तिरंगे जंडे के नीचे खड़े रह करके लाल किले की प्राचीर से कोटी कोटी देशवाजियों को उन संक्चल्पों को दोहराना चाहता हूं, संक्चल्पों का उद्गोश करना चाहता हूं, जिसके लिए हम अपने आपको खपा देने के हो, power for all, हर भारती को दून से मुक्ती मिले रसोई में, और इसलिए cooking for all, हर भारतियों को जरुरत के मिताविक, जल मेह झान तौन मेह झान चाहता मुआ अक्लाद तौन का चाहता ही आदilla हया मदनिए स्कील फर ओल हर भारतिय को अच्छी और सस्ती स्वास्त सेवाई मिले इसलिए हेल्थ फर ओल हर भारतिय को सुरक्षा मिले इसलिए सुरक्षा का बीमा सुरक्षा कबच मिले और इसलिए इंशॉरंस पर ओल हर भारतिय को इंटरनेट की स्वेवा मिले और इसलिए Connectivity for All इस मंत्र को ले करके हम देश को आगे बढ़ाना चाहते हैं मेरे प्यारे बेहनों लोग मेरे लिए भी बाती बाती की बाते करते हैं लेकिन जो कुछ भी कहा जाता है केकी दोश कई देश हमसे आगल निकल चुके है मैं बेश से बढ़ा हूँ मेरे देश को उन सारे देशों से भी आगे ले जाने के लिए मैं बेश सकता हूँ मैं बेचेन हूँ मेरे प्यारे देश स्वाजियों मैं बेसबर भी हूँ मैं बेचेन भी हूँ मैं बेचेन हूँ हमारे देश के बच्चों के विकास में कूपोशन एक बहुत बड़ी रुकावट बना हुआ है एक बहुत बड़ा बॉटल नेक बना हुआ है मुझे मेरे देश को कुपोशन से मुक्त कराना है इसलिए मैं बेचेन हूँ मेरे देश स्वाजियों मैं व्याकून हूँ मैं व्याकून हूँ का कि गरीब तक समुचित हेल्थ कवर प्राप्त हो इसके लिए मैं बेचेन हूँ ताकि मेरे देश का सामान व्याक्ते भी बीमारी से लड़ सके बीड़ सके भाईो भणो मैं व्याकून भी हूँ मैं व्याकून भी हूँ का कि अपने नागरी को क्वालिटी ओफ लाइफ इज ओफ लिविंग उसका अवसर प्रदान हो उसमें में सुधार आए मेरे प्यारे देश वाजियों मैं ब्याकुल भी हूँ मैं बग्र हूँ मैं आधीर भी हूँ मैं क्योंकि चौथी औध्योगी क्रांती जो ग्यान के अधिस्थान पर चलने वाली चौथी औध्योगी क्रांती है उस चौथी औध्योगी क्रांती का नेतृत्व आईटी जिसके उंगलियों पर है जो मेरा देश उसकी अगवाई करे इसके लिए मैं अधीर हूँ मेरे प्यारे देश व साथनों का पूरा लाब उठाये और विश्वमें गर्व के साथ हम आगे बढ़े मेरे प्यारे देश वाच्यों कि जो हम आज है हम कल उससे भी आगे बढ़ना चाहते हमें ठहरा मंजूर नहीं है हमें रुकना मंजूर नहीं है और जुकना तो हमारे स्वभाव में नहीं है, ये देश न रुकेगा, न जुकेगा, ये देश न ठकेगा, हमें नई उचाईयों पर आगे चलना है, उत्तर उत्तर प्रगदी करते चुल रहा है, भाईयों भेनों, बेच से वर्तमान तक, बेच से वर्तमान तक, विश्व की चीर पुरात विरास्त के हम दरी है हम पर इस विरास्त के अशिरवाद है उस विरास्त ही हमारे आप प्रविश्वात की बदौलत है उसको ले करके हम भविश्य के और आगे बढ़ना चाहते हैं और मेरे प्यारे देश्वाद हम सिरफ भविश्य देखने वाकर अटकना नहीं चाहते हैं हम बविशे भी देखना चाहते हैं लेकिन बविशे के उस सिखर को भी पहुँचना चाहते हैं बविशे के सिखर को सपना ले करके हम चलना चाहते हैं और इसलिए मेरे प्यारे देश वातियो मैं आपको एक नई आशा नया उमंग नया विस्वास देश उसी से चलता है दोईस उसी से बदलता है और इसलिए मेरे प्यारे देश वाचियो अपने मन में एक लक्ष लिए अपने मन में एक लक्ष लिए मंजिल अपनी प्रत्यक्ष लिए अपने मन में एक लक्ष लिए मंजिल अपनी प्रत्यक्ष लिए हम तोड रहे हैं जंजीरे हम तोड रहे हैं जंजीरे हम बदल रहे हैं तस्वीरे हम तोड रहे हैं जंजीरे हम बदल रहे हैं तस्वीरे ये नव यूग है ये नव भारत है ये नव भारत है खुद लिखेंगे अपनी तकदीर हम बदल रहे हैं तस्वीर खुद लिखेंगे अपनी तकदीर ये नव यूग है नव भारत है हम निकल पड़े हैं हम निकल पड़े हैं प्रन करके अपना तनमन अर्पन करके जीद है जीद है एक सुर्य उगाना है अंबर से उचा जाना है एक भारत नया बनाना है एक भारत नया बनाना है मेरे प्यारे देश वास्यों फिर एक बार आज हादी के पावन परवपर आपको अनेक अनेक शुपतामना है देते हुए आए जैहिन के मंत्र के साथ उच्छस्वर से मेरे साथ बोलेंगे जैहिन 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 बारत माता की बारत माता की बारत माता की बंदे बंदे मंतरूं पंजाब सिंध जुजरात मराथा राइल उंकल बंग बिंग हिमाचल यमना गंग उंचल जलतितरंग तब शुब नामे जागे तब शुब आशिष मागे दागे तब जय गाथा जल जल मंदल दायत जय है भारत भागे विधाता जय है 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 Prime Minister Modi, sharing his government's achievements, hopes and vision for the country. An excited group of young children. करें करें करें